हेलो दोस्तों, नमस्ते। मैं रवि आप सभी को इस नए वीडियो में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। इस वीडियो में हम आपको Ayushman card का लिस्ट चेक करने का प्रोसेस दिखाने वाले हैं। दोस्तों, Ayushman Bharat एक ऐसी योजना है जो केंद्र सरकार के द्वारा चलाया जाता है, जिसके तहत सभी लोगों को Ayushman गोल्डन कार्ड बनाया जाता है, जिसके तहत सभी लोगों को पाँच लाख रुपए का मुफ्त इलाज दिया जाता है। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको Ayushman card के लिस्ट में आपका नाम है या नहीं है उसका चेक करने का कंप्लीट प्रोसेस दिखाने वाले हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो को आप लास्ट तक देखते रहिए और आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को दबा दीजिए, जिससे कि हमारे आगे आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय को वेस्ट नहीं करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, आपको अपना मोबाइल में या लैपटॉप में क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। क्रोम ब्राउज़र को ओपन करने के बाद आपको यहाँ सर्च बार में टाइप करना है आपके द्वार Ayushman. सिंपली दोस्तों, आपको यहाँ आपके द्वार Ayushman लिख करके सर्च कर देना है। सर्च करते ही दोस्तों आपके सामने इस तरह का पेज ओपन होकर के आ जाता है। तो आपको यहाँ फर्स्ट वाले वेबसाइट को ओपन कर लेना है। आप यहाँ से देख लीजिए, आपके द्वार Ayushman dot P M J A Y dot G O V dot in, यानी कि इसको ओपन कर लेना है। इसको ओपन करने के बाद दोस्तों आपके सामने इस तरह का वेबसाइट का इंटरफेस खुल करके आ जाता है। दोस्तों, इस पेज का लिंक हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं, उस लिंक पर क्लिक करके आप यहाँ डायरेक्टली आ सकते हैं। यहाँ पे आने के बाद आपको अपना यहाँ पे एक मोबाइल नंबर को फिल करना है। तो चलिए हम यहाँ पे अपना एक मोबाइल नंबर को फिल करते हैं, उसके बाद आगे का प्रोसेस दिखाते हैं। दोस्तों, मैंने यहाँ पे अपना एक मोबाइल नंबर को फिल कर लिया हूँ। उसके बाद आपको यहाँ गेट ओटीपी पर क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करते ही दोस्तों आपके सामने इस तरह का पॉपअप शो हो जाता है। तो आपके यहाँ ओके पर क्लिक कर देना है। ओके पे क्लिक करते ही दोस्तों आप जो यहाँ पर मोबाइल नंबर फिल किए हैं उस नंबर पर एक ओटीपी को सेंड किया जाता है, उस ओटीपी को यहाँ पे फिल कर लीजिएगा। दोस्तों, मैंने यहाँ पे अपना ओटीपी को फिल कर लिया हूँ। ओटीपी को फिल करने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो कैप्चा शो हो रहा है, इस कैप्चा को यहाँ पे फिल कर लेना है। दोस्तों, मैंने यहाँ पे अपना कैप्चा को फिल कर लिए हैं। कैप्चा को फिल करने के बाद आपको यहाँ लॉगिन पर क्लिक कर देना है। लॉगिन पर क्लिक करते ही दोस्तों आप इस वेबसाइट में सक्सेसफुली लॉगिन हो जाते हैं। लॉगिन होने के बाद इसका इंटरफेस कुछ इस तरह से शो हो जाता है। यहाँ पे आने के बाद आपको यहाँ से अपना स्टेट को सिलेक्ट कर लेना है। जिस भी स्टेट से आप आते हैं अपने अकॉर्डिंग यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिएगा। स्टेट को सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ से अपना डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट करना है। जिस भी डिस्ट्रिक्ट से आप बिलोंग करते हैं यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिएगा। डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ से ब्लॉक टाइप को सिलेक्ट करना है कि अगर आप ग्रामीण क्षेत्र से आते हैं तो आपको यहाँ ब्लॉक को सिलेक्ट करना है, और आप अगर शहरी क्षेत्र से आते हैं तो आपको यू एल बी को सिलेक्ट कर लेना है। तो हम ग्रामीण क्षेत्र से आते हैं तो यहाँ ब्लॉक को सिलेक्ट कर लेते हैं। ब्लॉक को सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ ब्लॉक का नाम को सिलेक्ट करना है। जो भी आपका ब्लॉक है यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिएगा।
अपना ब्लॉक को सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ से विलेज नेम सेलेक्ट करना है। जिस भी गांव का आप लिस्ट अपना देखना चाहते हैं यहाँ से आप सिलेक्ट कर लीजिएगा। विलेज को सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ सर्च पर क्लिक कर देना है। सर्च पे क्लिक करते ही दोस्तों आपके सामने इस तरह का इंटरफेस खुल करके आ जाता है, आप यहाँ से देख सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों एक पीडीएफ आ जाता है, तो इसको यहाँ से डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के लिए दोस्तों यहाँ पे पीडीएफ का सिंबल दिया गया है, इस पर आपको एक बार क्लिक करना है। उस पर क्लिक करते ही दोस्तों आपके फ़ोन में आपका लिस्ट डाउनलोड होकर के आ जाता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं इस तरह का लिस्ट खुल करके आ जाता है। इसमें दोस्तों आपके गांव का सभी लोगों का लिस्ट आया हुआ है। तो जिनका जिनका भी इस लिस्ट में नाम है उन लोगों का गोल्डन कार्ड यानी कि Ayushman card बनवा सकते हैं। इस लिस्ट में आपको अपना नाम को खोजने के लिए दोस्तों आपको यहाँ सर्च का एक आइकन बना हुआ है, इस पर आपको एक बार क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ अपना नाम को टाइप कर देना है, जो भी नाम है यहाँ पे टाइप कर दीजिएगा। जैसे ही दोस्तों आप अपना यहाँ पे नाम डाल करके यहाँ पे सर्च करिएगा तो यहाँ पे हाईलाइट होकर के आ जाता है। आप यहाँ से देख सकते हैं उस नाम से जितना भी लोगों का यहाँ पे इस लिस्ट में नाम है यहाँ पे शो हो जाता है। तो दोस्तों इस प्रोसेस को फॉलो करके बहुत ही आसानी से आप अपना गोल्डन कार्ड के लिस्ट में अपना नाम को चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में हम आपको स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के साथ गोल्डन कार्ड का लिस्ट डाउनलोड करने का कंप्लीट प्रोसेस दिखा दिए हैं। तो उम्मीद करता हूं आपको वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को दबा दीजिए, जिससे कि हमारे आगे आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। और आपके मन में किसी भी तरह का सवाल है या कंफ्यूजन है तो हमसे आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में नई टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आपको वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।